सम्मानिय अध्यक्ष महोदे, आज मैं ओडिशा राज्य के मिनरल माइनिंग सेक्टर खनिज खनन शेत्र में हो रही व्यापक और नियमितिता की तरफ आपका ध्यान आकर्शित करना चाहती हूँ. ओडिशा राज्य में आर्थिक वर्ष 2021 में बहुत सारे आईरन ओर माइन्स राज्य सरकार द्वारा निलाम किये गए थे। शुरू कर दिया। सर उदाहरन देना चाहूंगी। हम सब जानते हैं कि 55% फेरस कंटेंट से कम वाले आईरन ओर को हम लो ग्रेड आईरन ओर कहते हैं। और इसका मुल्य बहुत कम होता है। आर्थिक वर्ष 2019-20 यानि कि माइन्स निलाम होने से पहले लो ग्रेड आईरन ओर का प्रतीशत in माइन्स में शून य दसमलव नौ प्रतीशत था 0.9% महोदय एक वर्ष के अंदर इन नए निलाम धारियों ने ये 0.9% को 27.3% दिखलाया। 0.9% बिकेम 27.3% लो ग्रेड आईरन ओर इतना बढ़ गया। 20-30 सालों से जिन माइन्स में हाई ग्रेड आईरन ओर होता था वो एक वर्ष में 2021 और 2021-2022 सर एक वर्ष में यह बढ़कर 27.3 प्रतीशत हो गया और अप्रिल और माई 2022 में यह प्रतीशत बढ़के 42.3 प्रतीशत और 58.9 प्रतीशत हुआ 42.3% और 58.9% सर इससे होता क्या है आवरेज सेल प्राइस कम हो गया बिड अमाउंट कम हो गया डिस्ट्रिक्ट मिंडरल फंड में कम पैसे आने लगे और करोणों का नुकसान राजकोष को हुआ और जन कल्यानकारी कारिय दुर्भाग व प्रतीशत बूरी तरीके से प्रभावित हुए। मांगा गया तलब की गई लेकिन सर उडिसा राज्य सरकार ने करन पात नहीं किया अभी तक किसी भी तरह की इंक्वारी नहीं हुई है और इससे राजकोष को बड़ा नुकसान पहुँचा है दुख की बात है कि जन कल्यानकारी कारिय बहुत कम संख्या में हो रहे हैं और म पेंद्र सरकार तुरंत राज्य सरकार से फिर से रिपोर्ट मांगे एंक्वारी हो और इस दिशा में सुधार लाया जाए अन्यवाद झाल